कैसे हैं आप सब? बहुत बहुत स्वागत है आपका आज की इस वीडियो में। आज का ये वीडियो बहुत ज़्यादा खास होने वाला है उन सभी बच्चों के लिए जो कक्षा बारहवीं में हैं और अपना फर्स्ट टर्म का एग्ज़ाम देने वाले हैं। और इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा क्लास ट्वेल्थ का जियोग्राफी सब्जेक्ट जो है आपका हिंदी में जिसको भूगोल बोलते हैं, उसका फर्स्ट बुक का फर्स्ट चैप्टर का MCQ questions discuss करने वाले हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं जिसका नाम है मानव भूगोल प्रकृति एवं विषय क्षेत्र, चैप्टर का नाम है, चैप्टर फर्स्ट है हमारा। और यहाँ पर सिर्फ मैंने मानव भूगोल लिख रखा है शॉर्ट में, इसका पूरा नाम मैंने आपको बता दिया, मानव भूगोल प्रकृति एवं विषय क्षेत्र। तो चलिए इस चैप्टर के MCQ questions discuss कर लेते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो पहला क्वेश्चन देख सकते हैं आप बच्चों, पहला क्वेश्चन मैंने आपके लिए लिया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मानव भूगोल मानव समाज और धरातल के बीच संबंधों का संश्लेषित अध्ययन है, यह परिभाषा किस व्यक्ति ने दी थी? इस चैप्टर के अंदर आपका ये बता रखा है। तो मैंने चार ऑप्शन दिया आपके लिए। यहाँ पर देखिए, पहला है एल एन सी सैंपल ने, दूसरा है कि रेडजेल ने दी थी, तीसरा है मार्केली ने दी थी और चौथा है इनमें से कोई नहीं। तो बताना चाहूँगा बच्चों की जो मानव भूगोल वाला जो ये परिभाषा है जो दिया गया है, ये परिभाषा रेडजेल के द्वारा दी गई थी। किसके द्वारा दी गई थी? रेडजेल के द्वारा। तो ये आप यहाँ पर नोट कर लेंगे, अगर पेपर में आता है ये क्वेश्चन तो आपको क्या टिक लगाना है, रेडजेल। ठीक है, आगे चलते हैं बच्चों, अगला प्रश्न देखिए। दूसरा प्रश्न क्या पूछा जा रहा है हमसे। दूसरा प्रश्न पूछ रहा है बच्चों कि मानव भूगोल की मानवतावादी विचारधारा का उदय किस दशक में हुआ था, ये हमें बताना है। क्या 1950 के दशक में हुआ था, 80 के दशक में, 70 के या फिर 90 के दशक में? तो इसका जो सही उत्तर है बच्चों कि मानव भूगोल की मानवतावादी विचारधारा का जो उदय कह सकते हैं, ये हुआ था आपका 1970 के दशक में। कब हुआ था बच्चों? 1970 के दशक में। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं बच्चों। तीसरा प्रश्न देखिए बच्चों क्या हमसे पूछ रहा है कि रुको और जाओ निश्चयवाद के नाम से किस विचारधारा को जाना जाता है। पहला है निश्चयवाद, दूसरा है नव निश्चयवाद, तीसरा है संभावनावाद और चौथा है इनमें से कोई नहीं। तो ध्यान रखिए बच्चों क्या पूछ रहा है हमसे, रुको और जाओ निश्चयवाद। तो इसका जो सही उत्तर होगा बच्चों ये सेकंड वाला होगा आपका, नव निश्चयवाद जो आपका विचारधारा है, इसे ही हम लोग रुको और जाओ निश्चयवाद के नाम से भी जानते हैं। तो इसका जो सही उत्तर हुआ वो दूसरा हुआ। तो I hope कि आपको ये क्वेश्चन भी क्लियर हो गया होगा। क्वेश्चन देखिए बच्चों, चौथा क्वेश्चन क्या पूछ रहा है हमसे। फोर्थ क्वेश्चन में ये पूछा है कि नव निश्चयवाद की संकल्पना किसके द्वारा प्रस्तुत की गई थी। ठीक है, तो ये किसके द्वारा प्रस्तुत की गई थी वो हमें बताना है। तो पहला है आपका एल एन सी सैंपल के द्वारा प्रस्तुत की गई थी, दूसरा है आपका ग्रिफिथ टेलर के द्वारा प्रस्तुत की गई थी, तीसरा है आपका रेडजेल के द्वारा प्रस्तुत की गई थी और चौथा है आपका कि इनमें से कोई नहीं। तो जो नव निश्चयवाद की जो संकल्पना है ये आपका ग्रिफिथ टेलर के द्वारा प्रस्तुत की गई थी। किसके द्वारा प्रस्तुत की गई थी बच्चों? ग्रिफिथ टेलर के द्वारा। ठीक है, तो एग्जाम में अगर आता है तो आपको ये ऑप्शन सिलेक्ट करना होगा, चाहे वो कोई से भी ऑप्शन में दिया हो। तो इनका नाम है ग्रिफिथ टेलर। I hope कि ये क्वेश्चन भी आपको क्लियर हो गया होगा बच्चों। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न देख लेते हैं बच्चों। अगला प्रश्न क्या पूछ रहा है हमसे, तो देखिए अगला प्रश्न पूछ रहा है हमसे कि नव निश्चयवाद की विशेषताएं हैं, क्या-क्या विशेषताएं हैं वो हमें बताना है इनमें से, ठीक है। तो पहला है आपका कि यह विचारधारा पर्यावरणीय निश्चयवाद और संभावना जो वाद है, यहाँ वाले लिखा हुआ है लेकिन ये संभावनावाद है, के बीच के मार्ग को प्रस्तुत करता है। तो ये ठीक है आपका ऑप्शन। आगे चलते हैं, अगला देखिए, अगला बोल रहा है कि पर्यावरण को नुकसान किए बगैर समस्याओं को सुलझाने पर बल देता है, तो ये भी ठीक है भाई। तीसरा है कि पर्यावरणीय निश्चयवाद के अनुसार मनुष्य ना तो प्रकृति पर पूरी तरह निर्भर होकर रह सकता है और ना ही प्रकृति से स्वतंत्र रहकर भी रह सकता है, तो ये भी ठीक है। और फोर्थ वाला है उपरोक्त सभी, तो इसका जो उत्तर होगा बच्चों ये फोर्थ ऑप्शन होगा उपरोक्त सभी, ठीक है। तो I hope कि ये, ये वाला क्वेश्चन भी आपको क्लियर हो गया होगा बच्चों। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न देखिए बच्चों, छठा प्रश्न क्या बोल रहा है हमसे। छठा प्रश्न में ये बोला जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक मानव भूगोल का उपागम नहीं है, ठीक है। तो इनमें से कौन सा मानव भूगोल का उपागम नहीं है, ये चीज़ें हमें यहाँ पर क्लियरिफाई करना है, ठीक है। तो यहाँ पर चार ऑप्शन दिया हुआ है बच्चों। पहला आपका क्षेत्रीय विभिन्नता, दूसरा है आपका स्थानीय संगठन, तीसरा है मात्रात्मक क्रांति और चौथा है अन्वेषण और विवरण, ठीक है। तो इसके अंदर जो सही उत्तर होगा बच्चों वो होगा आपका थर्ड वाला, मात्रात्मक क्रांति जो है वो आपका मानव भूगोल का उपागम नहीं है, ठीक है। आगे चलते हैं बच्चों, अगला प्रश्न देखिए, सातवां प्रश्न क्या पूछ रहा है हमसे। सातवां प्रश्न देखिए बच्चों पूछ रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन अग्नि की खोज के बारे में सही है। जो अग्नि की खोज हुई थी ना उसके बारे में सही है। अग्नि मतलब आग की खोज, फायर जिसको इंग्लिश में बोलते हैं, ठीक है। तो पहला कथन दिया गया है घर्षण और ऊष्मा की संकल्पना से अग्नि की खोज में हमारी मदद की है, मतलब अग्नि की खोज में इसने हमारी मदद की है। अगला देखिए, अगला ऑप्शन क्या है, पहला ऑप्शन सही है। दूसरा ऑप्शन बोल रहा है कि घर्षण और ऊष्मा की संकल्पना ने अग्नि की खोज में हमारी मदद नहीं की है, ठीक है, तो ये वाला ऑप्शन गलत है। तीसरा है डीएनए और आनुवांशिकता के रहस्यों की समझ ने आग की खोज में हमारी मदद की है, ये भी गलत है। और चौथा है इनमें से कोई नहीं, तो ये भी गलत है। तो इसका जो सही उत्तर होगा बच्चों सातवें प्रश्न का वो होगा आपका फर्स्ट वाला ऑप्शन कि घर्षण और ऊष्मा की जो संकल्पना थी उसी ने हमारी अग्नि की खोज में मदद की थी, ठीक है बच्चों। तो I hope कि आपको ये भी क्वेश्चन क्लियर हो गया होगा। आगे चलते हैं बच्चों, अगला प्रश्न देखिए, आठवां प्रश्न क्या पूछ रहा है हमसे। आठवें प्रश्न के अंदर हमसे ये पूछा जा रहा है कि आर्थिक भूगोल में निम्नलिखित में से कौन सा उपक्षेत्र शामिल नहीं है, ठीक है। पहला है आपका संसाधन भूगोल, दूसरा है आपका उद्योग भूगोल, तीसरा आपका कृषि भूगोल और चौथा है पर्यावरण भूगोल। ठीक है, तो इसका सही उत्तर होगा ये पर्यावरण भूगोल जो है आर्थिक भूगोल के उसमें नहीं आता है उस क्षेत्र के अंदर। I hope कि ये क्वेश्चन भी आपको क्लियर हो गया होगा बच्चों। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न देख लेते हैं बच्चों। नौवां प्रश्न क्या पूछ रहा है हमसे, तो नौवें प्रश्न के अंदर देखिए बच्चों पूछा है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक भौगोलिक, ठीक है, सूचना का स्रोत नहीं है। ठीक है, तो पहला है आपका यात्रियों के विवरण, दूसरा है आपका प्राचीन मानचित्र, तीसरा है आपका चंद्रमा से चट्टान, चट्टानी पदार्थों के नमूने और चौथा है आपका प्राचीन महाकाव्य। तो इसका जो सही उत्तर होगा बच्चों वो डी होगा, प्राचीन महाकाव्य जो है आपका वो निम्नलिखित में से किसी एक भौगोलिक सूचना का स्रोत नहीं है। ठीक है, ये चीज़ है। तो I hope कि ये क्वेश्चन भी क्लियर हो गया होगा आपको। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर दसवां देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर दसवें के अंदर देखिए क्या पूछ रहा है हमसे कि प्रकृति और मानव के बीच पारस्परिक क्रिया का सबसे महत्वपूर्ण कारण कौन है। ठीक है, तो इसके अंदर भी आपको चार ऑप्शन देखने को मिल रहे होंगे। पहला आपका बुद्धिमत्ता, दूसरा आपका तकनीक, तीसरा आपका समझ बूझ और चौथा आपका भाईचारा। तो इसमें से आपको सही उत्तर देना है। इसका उत्तर बच्चों आप सभी मुझे कमेंट करके बताइए कि इसका सही उत्तर क्या होगा। जिसका कमेंट सबसे पहले आएगा उसका कमेंट जो मैं हार्ट का सिंबल दूंगा और सही उत्तर होना चाहिए उसका। ठीक है बच्चों, तो बस ये वीडियो यहीं तक था। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया बच्चों तो इस वीडियो को लाइक कीजिए। अगर आप हमारे चैनल पर नए आ गए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो लाल कलर का बटन दबा करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। इस वीडियो को शेयर कीजिए अपने सभी दोस्तों को व्हाट्सएप ग्रुप्स में और बता दीजिए कि सर जो है आपके लिए अब रेगुलरली आपका जो क्लास ट्वेल्थ का जियोग्राफी है उस सब्जेक्ट के MCQ questions की सीरीज़ लेकर आ चुके हैं, जो आपको डेली एक वीडियो देखने को मिलेगा अभी के लिए। ठीक है, तो यही था आज का ये वीडियो। मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, खुश रखिए सभी को। जय हिंद, वंदे मातरम। और हाँ, वीडियो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, इससे हमारा मोटिवेशन बढ़ता है और वीडियोज़ बनाने के लिए। जय हिंद।